हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ यह है एथर का 450X third generation electric scooter. भाई बहुत अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। आपको क्या लगता है ये वाला स्कूटर OLA S1 pro को पीछे छोड़ देगा या नहीं, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जो लोग वीडियो पर नए आए हैं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। सबसे पहली बात, इसमें हमें कई सारे मोड देखने को मिल जाते हैं और fully digital speedometer with controls के साथ देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप अपना स्कूटर चार्ज कर सकते हो, यहाँ पे पाँच किलो तक सामान वगैरह टांग सकते हो। यहाँ पे दो चाबी मिलती हैं, दोनों की दोनों स्मार्ट की मिल जाती हैं और पीछे हमें टेल लाइट काफ़ी अच्छी और कई सारे कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। एक मेन बात आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे आगे और पीछे दोनों जगह हमें डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर में। ये काफ़ी अच्छी है। और भाई मैं आपको सच बात बताऊं, इसका पिकअप तो बहुत अच्छा लगा। मैंने ये चला के देखी, मुझे तो पिकअप इतना अच्छा लगा कि इतना पिकअप एक पेट्रोल बाइक में भी नहीं होता है। हाँ आप सच मानोगे भाई, बहुत ही ज़बरदस्त पिकअप। अगर आपने नहीं चलाई है तो आप अपने नियरेस्ट शोरूम में जाके इसको चला सकते हो, बहुत अच्छा पिकअप है। और एक बार चार्ज करने पे लगभग एक से डेढ़ घंटे में चार्ज हो जाती है। साइड इंडिकेटर आप लोग देख सकते हो और बहुत लंबा चल जाती है, लगभग डेढ़ सौ प्लस किलोमीटर तक चल जाती है। भाई आप कह रहे होगे आप इतनी तारीफ़ कर रहे हो, भाई मैंने चलाई, मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। OLA S1 pro भी मैंने चलाई है, वो भी अच्छी है, लेकिन मुझे ये वाली थोड़ी ज़्यादा बेटर लगी। बाकी अभी मैं आपके लिए दोनों का कंपेरिजन ज़रूर लेके आऊँगा कि कौन सी ज़्यादा बेटर है। और इसमें हमें eco mode, sports mode, rain mode और नॉर्मल मोड, कई सारे मोड मिल जाते हैं। और जीपीआरएस इसमें आप कनेक्ट कर सकते हो, देख सकते हो। इस मतलब इसमें ही सब कुछ अपना फ़ोन भी कनेक्ट कर सकते हो, जीपीआरएस, नेविगेशन सब कुछ चला सकते हो। ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। और एक और अच्छी चीज़ है, अगर आप इसको चार्जिंग पे लगा के चाबी ले जाते हो अपने पास तो चार्जर भी नहीं निकलेगा इसका। ये काफ़ी अच्छा और सेफ्टी पर्पज़ से फीचर है। बाकी इसके स्टेशन कुछ कुछ जगह पे लग गए हैं, बाकी कुछ कुछ जगह पे लगने वाले हैं। अभी मैं आपको इसका डिग्गी खोल के दिखाता हूँ कि इसमें कितना स्पेस देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हो ये ये जो आपके सामने एक बैग पड़ा है, इसमें आपका चार्जर है, इसके अंदर ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो इसमें हमें चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि फास्ट चार्ज कर देता है। और यहाँ पे पीछे हमें डिग्गी में एक लाइट देखने को मिल जाती है, रात को कुछ सामान वगैरह निकालना है। और जब भी आपकी चाबी बंद होगी तब भी ये लाइट जलती रहेगी। ये काफ़ी अच्छा फीचर है। अब इसकी प्राइस क्या है आपको मैं बताता हूँ। ये लगभग डेढ़ लाख के समथिंग हमें पड़ता है और बाकी इस पर फाइनेंस वगैरह भी हो जाता है। आप लोग पच्चीस तीस हज़ार रुपये जमा करके इसको ले सकते हो, बाकी आपकी ई एम आई बन जाएगी तीन से चार हज़ार रुपये की पर मंथ की, वो आप आसानी से पे कर सकते हो। कई सारे कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हो। फाइनेंस आप अपनी मर्जी से और अपनी किसी भी बैंक से करवा सकते हो, इसमें भाई कोई वो नहीं है। देख सकते हो ये कई सारा और कई सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं इसमें, ब्लैक वाइट और भी कई सारे कलर ऑप्शन हैं, आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर चूज़ कर सकते हो। और भाई सर्विस भी काफ़ी सस्ती है इसकी, मतलब सर्विस बैटरी लाइफ बहुत अच्छी है, बैटरी काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाती है, तो आपको इतनी जल्दी सर्विस कराने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे और वैसे वाइट भी काफ़ी अच्छा है। ये साइड प्रोफाइल लुक मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा Ather देख सकते हो आप लोग एथर का चार्जिंग स्कूटर। बाकी आप लोग हमें नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको दोनों में से कौन सा अच्छा लगा। अगर आपने OLA S one S one pro चलाया है, ओला का ज़्यादा बेटर रहेगा या फिर एथर का ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं अभी दोनों का कंपैरिजन कुछ दिनों में आपके लिए लेके आऊँगा कि दोनों में से सबसे बढ़िया मुझे कौन सा लगा पर्सनली, उसका रिव्यू मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आऊँगा। बाकी ये वाला भी काफ़ी अच्छा है और नए नए स्कूटर की, स्कूटरी की और बाइक की, स्पोर्ट्स बाइक की वीडियो देखनी है, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और जिन लोगों को कार वगैरह के बारे में वीडियो चाहिए, नहीं नहीं मेरा एक और चैनल है I am Bobby drive triple two, link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर मैं नई नई बाइक से रिलेटेड वीडियोस वगैरह डालता रहता हूँ। ये देख सकते हो चार्जिंग पॉइंट अवेलेबल हो जाएंगे जल्दी से जल्दी हर जगह पे। 10 मिनट चार्ज करने पे लगभग ये आपका 30 से 40 किलोमीटर तक चल जाएगा, 30 से 40 या फिर 15 से 20 किलोमीटर तक चल जाएगा सिर्फ 10 मिनट चार्ज करने पे। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और ये आपका भाई है, आप इसको इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, I am Bobby triple two के नाम से, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी स्कूटर भाई मुझे तो काफ़ी पर्सनली अच्छा लगा, मैं आपको सच बताऊं, क्योंकि आप लोकल ब्रांड में इतना पैसा डाल देते हो, 60-70 हज़ार, अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार, उससे बढ़िया है अगर आप एक ब्रांड की तरफ जाते हो, या ओला की तरफ जाओ या फिर एथर की तरफ जाओ और या फिर कोई अदर ब्रांड है, तो भाई आप ब्रांड की तरफ जाओ, क्योंकि थोड़े पैसे तो लगते हैं लेकिन चीज़ आपको अच्छी मिलेगी, सर्विस आपको अच्छी मिलेगी और आप जितना भी पैसा डालोगे आपका पैसा वेस्ट नहीं जाएगा। और एक और चीज़ कर सकते हो, अपने भाई को इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, I am Bobby triple two है मेरा इंस्टा हैंडल, उस पर मैं नए नए अपडेट, नए नए क्लिप वगैरह, नई नई शॉर्ट्स वीडियो डेली की डेली डालता रहता हूँ। तो फॉलो करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।